हालेलुया। प्रभु यीशु की तारीफ हो, प्रभु यीशु का धन्यवाद हो। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं, आपकी महिमा करते हैं। अद्भुत युक्ति करने वाला पराक्रमी परमेश्वर। Thank you Jesus, thank you Jesus. बोलो परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं। बोलो परमेश्वर आज की सुबह के समय के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। बोलो परमेश्वर हम आपके नाम को ऊंचा करते हैं। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। आज के सुंदर समय के लिए धन्यवाद करते हैं। परमेश्वर पिता, आपने नया जी दिन दिखाया और आपने हर एक लोगों को नया जीवन दिया, सांसें दिया। हम आपका धन्यवाद करते हैं। आप पराक्रमी परमेश्वर है, अद्भुत युक्ति करने वाला परमेश्वर है, जो सब कुछ बदलने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Jesus. तारीफ हो, तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। सभी लोग परमेश्वर की तारीफ करें। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। लॉर्ड जीसस आपका धन्यवाद करते हैं। लॉर्ड जीसस आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। तेरी तारीफ हो, तेरी स्तुति हो, तेरी महिमा हो। अद्भुत युक्ति करने वाला पराक्रमी परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं। Thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. हर एक जन, हर एक जने, हर एक जने परमेश्वर का धन्यवाद करें। बोलो परमेश्वर अपने सुंदर समय दिया, इसके लिए धन्यवाद करते हैं। प्रभु का धन्यवाद करो, प्रभु यीशु मसीह की महिमा करो, प्रभु यीशु मसीह की तारीफ करो। सचमुच में हमें परमेश्वर का कितना धन्यवाद करना चाहिए, कितनी तारीफ करना चाहिए कि परमेश्वर ने हम सभी को जिंदा रखा है। आप न्यूज़ सुन रहे हो और देख रहे हो कि जहां पर वॉर चल रहे, लड़ाइयाँ चल रही हैं, वहां यूक्रेन में आप देख रहे हो कि कितने लोग मारे गए। आप देख रहे हो कि, और जब मैं फोटो देख रही थी और वीडियो देख रही थी तो वहाँ बच्चे जो थे, जो घर से बाहर निकलना पड़ रहा है, छिपना पड़ रहे हैं, कितने लोग चले गए, खत्म हो गए हैं। आज उन चीज़ों को देखो और अपने आप को देखो कि परमेश्वर आपको नया जीवन दिया, सांसें दिया। क्यों? क्योंकि आप रोजाना परमेश्वर के नाम की महिमा कर सके अपने जीवन के द्वारा। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। प्रभु का हमें रोज धन्यवाद करना है। याद करो, याद करो कि आप पहले कहाँ थे और वहां से निकाल कर आपको चट्टान में खड़ा किया है, नया जीवन दिया, सांसें दिया है। प्रभु को बचा रहा और छुड़ा रहा है ताकि आपके जीवन के द्वारा महिमा हो। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं? आज हम टोटल इग्नोर कर रहे हैं, टोटल इग्नोर कर रहे हैं परमेश्वर के वचन को। वचन को प्राथमिकता नहीं दे रहे। वचन पढ़ रहे थे, इतना जल्दी पढ़ रहे कि बस एक फॉर्मेलिटीज के तौर पर आप परमेश्वर के वचन को पढ़ रहे हैं। जिस दिन आप फॉर्मेलिटी के तौर पे नहीं, अब जिस दिन परमेश्वर के वचन को कैसे पढ़ना शुरू करोगे कि ये परमेश्वर का वचन मेरे लिए और वो मुझसे बात कर, और तब परमेश्वर का वचन आपको छुड़ाएगा। आज हम कहते हैं दुष्ट आत्मा का अटैक और जल्दी जल्दी वचन पढ़ो, वचन पढ़ो, वचन पढ़ो। वचन ऐसे काम नहीं करेगा। आपको रोजाना पढ़ना है परमेश्वर के वचन का रिस्पेक्ट और आदर करते हुए, और ऐसे पढ़ना है कि परमेश्वर आज परमेश्वर अपने वचन को द्वारा मुझसे बात कर, प्रभु दया कर, ये वचन मेरे जीवन में फल लेकर आए, शांति के लेकर आए, कृपा लेकर आए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु ने हमें सब कुछ दिया, फिर भी हम परमेश्वर के प्रति वफादार नहीं है। हम क्या नहीं कर रहे, हम बैठते नहीं उसके चरणों में, उसके निकट नहीं आना चाहते, प्रार्थना में नहीं बैठते उसके, मतलब जो प्रभु में समय दिए जिंदा रखा है, आज हम उसके लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे, प्रभु के लिए समय नहीं निकाल पा रहे प्रार्थना करने के लिए। मोबाइल में घंटों निकाल लो, लेकिन आज परमेश्वर के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे। प्रभु इन चीजों को देख रहे हैं और इसी से पता चलता है कि आप कितना परमेश्वर से प्रेम करते हैं। हालेलुया। आज आप इसी से जांच सकते हो। आज यूक्रेन में देखो कितनी बड़ी प्रॉब्लम, कितनी समस्या है, और वो जाकर बर्फ में घुटने टेक कर वहां उनको प्रार्थना करनी पड़ रही है बचने के लिए। देखो बर्फ भी आइस में, वो, वो देखो इतने इतने ठंड में वहां पर घुटने टेक कर प्रार्थना कर रहे हैं। अब अपने घर में हो तो भी आपसे प्रार्थना नहीं हो रहा, सब कुछ है फिर भी आप प्रार्थना नहीं कर पा रहे हो। प्रभु इन चीजों को देख रहे हैं। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है जागते और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में ना पड़ो। आज परीक्षा क्यों आ रही? क्योंकि हम प्रार्थना नहीं कर रहे हैं। आज परीक्षा में क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि वचन को तो सुन लेते हैं, सुन लेते हैं, वाह बहुत अच्छा वचन है, लेकिन आज उस पर चलना नहीं चाहते हैं। वही जयवंत होगा, वही विजयी परमेश्वर से करेगा जो वचन को सुनेगा भी, पढ़ेगा भी, तो चलेगा भी। क्योंकि परमेश्वर उन लोगों को ब्लेस कहता, धन्य कहता है, और अनंत जीवन उन्हीं का है जो परमेश्वर के वचन को सुनकर इग्नोर नहीं करते बल्कि चलते जाते हैं। पढ़ेंगे हम परमेश्वर के वचन को। यूहन्ना रचित सुसमाचार आठ अध्याय इक्यावन वचन में, चैप्टर एट एंड वर्स 51, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि यदि कोई व्यक्ति मेरे वचन पर चलेगा तो वह अनंत काल तक मृत्यु को ना देखेगा। क्या लिखा है? मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि यदि कोई व्यक्ति मेरे वचन पर चलेगा, किसने? जो परमेश्वर का वचन या पवित्र शास्त्र बाइबल दिया गया है, और जब आज आप डिसीजन ले रहे हो कि प्रभु तेरे वचन पे चलना है, तो परमेश्वर का वचन कहता है कि वो अनंत काल तक मृत्यु को ना देखेगा और तब उसे अनंत जीवन मिलेगा। आज हम विश्वास कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन आज हम वचन पर चलना नहीं चाहते। मतलब वचन पर नहीं चलने का मतलब ये है कि आप अपनी मर्जी करना चाहते हो। वचन को छोड़ने का मतलब, उस पर नहीं चलने का मतलब आप अपने स्वार्थ के लिए, अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए आप वचन को त्याग रहे हो, इसका मतलब है। फिर कैसे आप अपने जीवन में उस ग्रेट टेस्टिमनी को लोगे, कैसे आप ब्लेसिंग्स को देखोगे?
हालेलुया। एक छोटा बच्चा को बोलेगा मेरा पढ़ने का मन नहीं कर रहा, ना चाहते हुए उसे पढ़ना पड़ेगा। यदि उसका उसका फ्यूचर चमकते हुए देखना चाहते हो, यदि वो ब्लेस देखना चाहते हो, चाहते हो कि अच्छा जॉब करे, अच्छा मतलब उसे मांगना ना पड़े, पैर पे अपने खड़े होगा तो सब कुछ कर लेगा। और वो कहाँ से शुरुआत होती है? पढ़ाई से। बच्चा का मन नहीं करेगा लेकिन आप मार मार के पढ़ाओगे। बच्चा बोलेगा नहीं मुझे खेलना, लेकिन बोलोगे नहीं ये तेरा टाइम है, तेरे को इसी समय पढ़ना। आप पढ़ाओगे जैसे भी करो, आप ट्यूशन लगाओगे, जो मर्जी करना पड़े आप करोगे उसके लिए। आज ऐसा ही है, आपका मन नहीं कर रहा वचन पढ़ने का, लेकिन आपको पढ़ना है, क्योंकि यही आपका फ्यूचर है, यही आपका जीवन है। बच्चा बोलेगा मेरे एग्जाम देने का मन नहीं कर, पर उसे जाना पड़ेगा। बोलेगा मैं पढ़ने का मन, पर उसे पढ़ना ही पड़ेगा, स्कूल जाना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसी में उसका क्या फ्यूचर है, पढ़ाई में, लिखाई में, हर चीजों में। उसी प्रकार से आपका मन नहीं कर रहा चर्च में जाने का, आपको जाना ही पड़ेगा। आप चाहते हो कि अपने जीवन को चमकता हुआ देखना। वचन सुन लेते हैं, पढ़ लेते हैं, पर चलने नहीं चाहते। आपको वचन सुनना है, पढ़ना भी है, तो उसमें चलने के लिए अपने जीवन को आगे प्रभु के आगे समर्पण करना है। इसकी भी स्टेज होती है। वचन जब हम सीखते हैं, नर्सरी में रहते हैं, जब हम वचन को सीखते हैं, फिर स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाते हैं, हम आगे बढ़ते जाते हैं। हालेलुया। फिर स्कूल, फिर यूनिवर्सिटी। लेकिन आज भी ऐसे विश्वासी देखने को मिलता है कि इतने साल हो गए विश्वासी वाला जीवन, लेकिन आज भी वो बेसिक वचन को नहीं समझ पाए कि वचन हमें क्या कह रहा है, हमें क्या करने को कह रहा है, अभी भी समझ में नहीं पा रहे। इसलिए इन इनको अपने जीवन में वो अपने जीवन में डिसीजन नहीं ले पाते, प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, क्योंकि अभी भी अभी भी सिर्फ दूध पी रहे, अन्न नहीं खा रहे, मतलब वचन को नहीं लेना चाहते हैं। और इसलिए आप अभी अपने जीवन में फेस कर रहे हो उन चीजों को, प्रॉब्लम्स को, ट्रबल में हो इसीलिए, प्रॉब्लम में हो इसीलिए। आपका मन करे चाहे ना करे, वचन को पढ़ो और सुनो रोज, और अपने जीवन को परमेश्वर के वचन के पीछे चलने के लिए समर्पण भी करते चले जाओ। प्रभु मुझसे नहीं हो सकता लेकिन आपसे हो सकता है। प्रभु अपने वचन पर चला, मुझे खड़ा कर परमेश्वर पिता, मुझ पर दया कर परमेश्वर पिता। ये मैं कोई वचन कहता आपको समझ में आ गया कि ये मेरे जीवन में ये वचन का होना जरूरी है, मैं नहीं कर पा रहा, लेकिन आप रोजाना करो प्रार्थना, प्रभु अनुग्रह कर कि इस वचन के अनुसार चल पाऊं। व्यभिचार हो सकता है अटैक करे, बोलो परमेश्वर व्यभिचार को दूर कर, डांटो उस दुष्ट शैतान को और निकालो अपने जीवन से। परमेश्वर पिता, आपको पता चल चुका है, जब आप परमेश्वर के वचन के पीछे चलोगे तभी आप ब्लेस होगे, चमकोगे, शाइन करोगे। अभी जैसे आपको पता बच्चा का मन नहीं करता पढ़ने का, लेकिन माँ बाप उसको पढ़ाते हैं जैसे मर्जी करे। उसी प्रकार से यदि आप चाहते हो फ्यूचर चमके ब्लेस करे तो वचन को पढ़ना है, तो उसके पीछे चलने के लिए अपना जीवन को समर्पण करना है, क्योंकि अनंत जीवन किसे मिलेगा, जिंदगी किसे मिलेगी, ब्लेसिंग किसे मिलेगी। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि यदि कोई व्यक्ति मेरे वचन पर चलेगा तो वह अनंत काल तक मृत्यु को ना देखेगा। Now you have to decide, अब आपको क्या करना है। एक और मैं वचन पढ़ूंगी, लूका रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय, और वहां पर एक बहुत सुंदर वचन लिखा हुआ है अट्ठाईस वचन में।
उसने कहा, हाँ, परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। परमेश्वर उसे ब्लेस करता है, उसे धन्य कहता है जो परमेश्वर के वचन को सुनते हैं और मानते हैं। आमीन, हालेलुया। आज कितने लोग परमेश्वर के वचन को सुनते हो, पढ़ते हो और मानते हो और चलते हो? क्या आप चलते हो परमेश्वर के वचन को सुनते हो? क्या परमेश्वर के वचन में चलते हो? प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। Thank you Jesus, thank you Jesus, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह की तारीफ। कितने लोग, कितने लोग प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। मसीह में प्रिय भाइयों बहनों, आज से ही डिसाइड करो और बोलो, परमेश्वर पिता आज से मैं आपके वचन में चलूंगी, आज से परमेश्वर पिता आपके पीछे चलूंगी, चलूंगा। बोलो, बोलो परमेश्वर मुझ पर दया कर, परमेश्वर मुझ पर तरस खा। बोलो परमेश्वर मैं आपके पीछे चलना चाहती हूँ, परमेश्वर वचन में बने रहना चाहती हूँ, बने रहना चाहता हूँ। बोलो परमेश्वर से प्रार्थना करो। जो चीजें आप नहीं कर पा रहे, बोलो परमेश्वर मुझ पर दया कर कि मैं चल सकूँ आपके वचन में। परमेश्वर पिता दया कर, तरस खा परमेश्वर पिता। रोजाना प्रार्थना करो, रोजाना परमेश्वर के पीछे चलने के लिए अपने जीवन को सरेंडर करो यीशु मसीह के समर्थी नाम में। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। Praise be to God. Thank you Jesus. Blessed rather are those who hear the word of God and obey it. यहाँ इंग्लिश में बहुत अच्छा लिखा है, यहाँ लिखा है मानते हैं, यहाँ लिखा है obey it. Who hear the word of God and obey it. Blessed rather are those who hear the word of God. इसलिए subah ki prarathana की जाती है और वचन बताया जाता है परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा, ताकि आप रोज परमेश्वर के वचन को सुने और प्रार्थना करें, ताकि आप अपने जीवन में सही डिसीजन ले सके। subah ki prarathana के साथ अपने जीवन के, अपने दिन की शुरुआत करें, ताकि जब आप कहीं भी काम में जाए तो वही वचन आपको बताए कि नहीं ये सही तो ये, ये गलत है, ये सही है, इसमें चलो। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। सचमुच में कितना सुंदर वचन है कि जो परमेश्वर को सुनते हैं और मानते हैं वो धन्य है, परमेश्वर का वचन कहता है। आमीन। बोलो आज से प्रभु मैं तेरे वचन को सुनूंगा और मानूंगा। सभी बोले अंगीकार करें। बोलो परमेश्वर आज से मैं आपके वचन को पढ़ूंगा और आपके वचन के पीछे चलूंगा, चलूंगी। बोलो, बोलो आज से परमेश्वर तेरे वचन को पढ़ूंगा और सुनूंगा और चलूंगा। परमेश्वर पिता आपके वचन के बिना मैं नहीं रह सकता। बोलो, क्योंकि वचन तो परमेश्वर है। यदि आप इग्नोर कर रहे हो वचन को तो इसका मतलब आप परमेश्वर को इग्नोर कर रहे हो। आप वचन के पीछे नहीं चलना चाह रहे, इसका रीजन ये है कि आप अपनी मर्जी करना चाहते हो, आप शरीर की इच्छा पूरी करना चाहते हो। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। परमेश्वर का वचन जब आप पढ़ोगे, मुझे चंगाई कैसे मिली? मैं वचन को सुन रही थी, मैं पढ़ती भी थी और सुनते सुनते परमेश्वर ने मुझे टच किया और मुझे आजाद किया। आमीन। प्रभु यीशु मसीह का तारीफ हो। इसलिए एक जगह हम पढ़ते परमेश्वर के वचन को यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय में, यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो तुम मेरी आज्ञाओं को मानोगे। हालेलुया।
Praise the Lord. यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय पढ़ेंगे पंद्रह वचन। यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे। आमीन। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद। यदि आप उससे प्रेम रखते हो परमेश्वर से तो हंड्रेड परसेंट उसकी आज्ञा को मानोगे। जो प्रभु का वचन कहता है आप जरूर उसे फॉलो करोगे। आमीन। सचमुच में आज जितने लोग वचन सुन रहे, परमेश्वर आपको बहुतायत की आशीष दे और वचन के द्वारा परमेश्वर आपको ब्लेस करे। इसलिए डिसीजन लो, परमेश्वर आज से मैं रोज परमेश्वर तेरे वचन को पढ़ूंगा और सुनूंगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। किनके पास बाइबल नहीं है? जिनके पास बाइबल नहीं है, यदि हो सकता तो आसपास कहीं हो तो आप खरीद लो, यदि नहीं है तो चर्च में आओ और यहाँ से लेकर जाओ। हालेलुया। चर्च में भी आओ, क्योंकि बाइबल आपके पास होना बहुत जरूरी है। सिर्फ नया नियम नहीं, ओल्ड टेस्टमेंट और न्यू टेस्टमेंट, मतलब नया नियम पुराना नियम वाले दोनों वो होनी चाहिए। कई लोग सोचते हैं नया नियम पढ़ के मैं आशीषित होऊंगा, दोनों जरूरी है आपके जीवन में। हालेलुया। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? इसलिए मसीह में प्रिय भाइयों बहनों, आज ही अपने आप को सरेंडर करो, बोलो परमेश्वर से तेरे वचन के पीछे चलेंगे। जब वचन आप पढ़ोगे और वचन आपके जीवन में कार्य करेगा, वो वही वचन आपके जीवन में आशीषों को लेकर आएगा, ब्लेसिंग्स को लेकर आएगा। आमीन। वचन को सुनने से और उसके पीछे चलने से आप आशीषित हो सकते हो। हालेलुया। परमेश्वर आपको ब्लेस करेगा, छुटकारा देगा, चंगा करेगा, आपके जीवन को ब्लेस करेगा, आपको खुशी देगा, आनंदित, हर समय आनंदित रहोगे जब परमेश्वर के वचन को पढ़ोगे और सुनोगे, चलोगे तो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में शांति रहेगी, चिंताएं खत्म हो जाएगी। हो सकता है प्रॉब्लम होगी, परीक्षाएं आएंगे, लेकिन आप क्रॉस कर जाओगे और आप जयवंत हो जाओगे प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। जब रूटीन में आप बना लोगे, आदत बना लोगे परमेश्वर के वचन को पढ़ने में, परमेश्वर के वचन के पीछे चलने में, सचमुच में आपके जीवन जो है आपका, आप देखोगे टेस्टमनी, आप देखोगे ग्रेट डेस्टिनेशन की ओर देखोगे जहां प्रभु आपको ले जाना चाहता है और परमेश्वर वहीं आपको लेकर जाएगा और परमेश्वर आपके जीवन में अद्भुत कामों को करेगा। और अब बस देखते जाओगे टेस्टमनी पर टेस्टमनी, आप ब्लेसिंग्स देखोगे, आपके यूं दरवाजे आशीष के खुलते जाएंगे। आपने जो कभी सोचा नहीं प्रभु आपके लिए वो कामों को करेगा। क्यों? क्योंकि अब आपने वचन को सुनना और पढ़ना शुरू कर दिया और ओबे कर मानना, परमेश्वर के पीछे चलना शुरू कर दिया, तो सचमुच में परमेश्वर वो आशीषों को देगा और वो आशीषें को शैतान आपसे छीन ना पाएगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। इसलिए आइए आज अपने आप को सरेंडर कीजिए और डिसीजन लो, परमेश्वर आज से परमेश्वर पिता मैं आपके वचन को पढ़ूंगा और परमेश्वर पिता मैं आपके वचन के पीछे चलूंगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। परमेश्वर आपको शांति देना चाहता है, ब्लेस करना चाहता है। बहुत सारे मसीह विश्वासी हैं, वचन को तो पढ़ लेते हैं पर कर लेते हैं अपनी मर्जी, फिर कहते प्रभु क्यों नहीं करता, और, और प्रभु पर दोष लगाना शुरू कर देते हैं। गलती खुद की नहीं दिखाई देती कि आज हमने क्या, आज आपके जीवन में सब कुछ क्यों खत्म हो रहा है, क्योंकि अभी भी आप परमेश्वर के वचन से दूर हो, उसको अपनाना नहीं चाहते। जब आप परमेश्वर के वचन से प्रेम करोगे आपको कठिन नहीं लगेगी। हालेलुया। आप day by day, day by day आप बढ़ते जाओगे, प्रभु के रास्ते खोलते जाएगा। आमीन। आप जानते हैं शैतान परमेश्वर के, शैतान रोकता है बाइबल पढ़ने से। आपको और डिसीजन लेना है, स्ट्रिक्ट डिसीजन।
टाइम बना लो कि नहीं मुझे वचन पढ़ना है तो पढ़ना है। आमीन। आइए इसी वक्त अपने आप को सरेंडर कीजिए। परमेश्वर का आत्मा टच करे आपको और पवित्र आत्मा हमारे बीच में मौजूद है। प्रभु शूले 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 शूले, लॉर्ड जीसस, लॉर्ड जीसस। ओ रबा शतन में के तेरे लबे के तेरे डबगे तेरे डबगे तेरे पवित्र आत्मा शिव और परमेश्वर के वचन को पढ़ना और सुनना और उसके पीछे चलना शुरू कर दे। यीशु मसीह के समर्थी नाम में मजबूत बना, मजबूत बना, मजबूत बना, मजबूत बना। दया कर, तरस खा, तरस खा, तरस खा, तरस खा, तरस खा। परमेश्वर के वचन को सुनने और चलने से, परमेश्वर के वचन को सुनने से और उसके पीछे चलने से आप अपने जीवन में ग्रेट टेस्टिमनी को देखोगे, आप चंगाई को देखोगे। आप देखोगे, आपको लग रहा है कि सारी, सारे दरवाजे बंद हो गए, जॉब के, ब्लेसिंग के, सब कुछ। आप देखोगे वचन को पढ़ने और सुनने से और चलने से प्रभु आपके लिए दरवाजों को खोल देगा। परमेश्वर का वचन कहता है उस मार्ग में मत जा। वचन आपको सिखाएगा, वचन को बताएगा जब पढ़ोगे तो कि उस जगह पे मत जा, वो, वो, वो काम मत कर, वो डिसीजन मत ले, वो गलत है, वो तेरे रास्तों को बिगाड़ देगा, तेरी जिंदगी को खराब कर देगा। और जब क्या कहोगे कि नहीं परमेश्वर का वचन को मैंने पढ़ा, परमेश्वर का वचन मुझे सिखा रहा है, मुझे नहीं जाना, आप फिर देखना प्रभु किस तरीके से ब्लेस करता है। क्यों? क्योंकि आपने वचन की बात मानी, अर्थात परमेश्वर के वचन को इग्नोर नहीं किया, आपने उसमें अपने गले का हार बना लिया वचन को और उसके पीछे चलने के लिए सरेंडर किया। तो क्या आप कभी विदाउट ब्लेसिंग रह सकते हो? नेवर। आप देखोगे, आप देखोगे और परमेश्वर स्वर्ग से उतर आएगा आपको आशीष और छुटकारा ब्लेसिंग्स देने के लिए, चंगा करने के लिए। प्रभु यीशु मसीह के समर्थी नाम में राइट now अपने आप को सरेंडर करना शुरू करो। ओ लॉर्ड जीसस प्रभु श्योर ब्लेस कर, ब्लेस कर, ब्लेस कर, ब्लेस कर, दया कर, दया कर, तरस खा, तरस खा प्रभु दया कर। आप देखोगे छुटकारा, आप देखोगे चंगाई, आप देखोगे ब्लेसिंग्स के यीशु के समर्थी नाम में। इसलिए हम जब भी परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं वहां पर लिखा है आ, कि परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो, लिखा है। आमीन। क्या लिखा? अधिकाई से। कितने लोग रोज परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं? प्लीज बताइए कमेंट करके, क्या आप रोज बाइबल पढ़ते हैं? क्या पांच मिनट कौन पढ़ता है? आधे घंटे कितने लोग पढ़ते हैं? कमेंट करें, बताइए कितने लोग एक घंटे बाइबल रीड करते हैं। ओ जीसस प्रभु शु, जो प्रवचन नहीं पढ़ पा रहे, परमेश्वर का आत्मा ने शु है। इसी वक्त मैं प्रार्थना करती जो पढ़ नहीं पाते हैं। ओ Lord Jesus, Lord Jesus, Holy Spirit touch them, Holy Spirit touch them. बोलो परमेश्वर का वचन मेरे पांव के लिए दीपक और मेरे मार्ग के लिए उजियाला है। ओ धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, पवित्र आत्मा शु, पवित्र आत्मा शु, पवित्र आत्मा शु, पवित्र आत्मा शु। इसी वक्त right now, right now, right now परमेश्वर का वचन आपको आजाद करे, परमेश्वर का वचन आपको नई जिंदगी दे, परमेश्वर का वचन आपको चंगा करे, परमेश्वर का वचन इसी वक्त हालेलुया के परिस्थिति को चेंज करे, छुटकारा दे, बंद दरवाजे को खोल दे। ग्रेट टेस्टिमनी आप देखें यीशु मसीह के समर्थी नाम में।
गंदी आदतें, गंदी की चीजों से आजाद हो जाए। परमेश्वर का वचन हालेलुया आपके जीवन में कार्य करे, अद्भुत कामों को करे, सामर्थ और अभिषेक से बढ़ जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। परमेश्वर के पीछे चलने वाले होकर बदल जाए। मैं प्रार्थना करती प्रभु शिव और दया कर, शुले शुले परमेश्वर का आत्मा आपको आजाद करे, शुले परमेश्वर पिता दया करो यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। दया करो, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ। मैं प्रार्थना करती प्रभु यीशु और आजाद कर। इसी वक्त जो जो लोग डिसीजन ले रहे परमेश्वर हर दिन आपके वचन को सुनने के लिए और पढ़ने के लिए और आपके पीछे चलने के लिए, हर एक जनों को ईश्वर बदल दे, मदद कर, सहायता कर, दया करो, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ प्रभु जी, तरस खाओ। मैं प्रार्थना करती हूँ चंगे हो जाए, आजाद हो जाए इसी वक्त यीशु के सामर्थ्य नाम में। पवित्र आत्मा इनकी मदद कर, पवित्र आत्मा इनकी सहायता कर, पवित्र आत्मा हालेलुया ने टच कर, शूले शूले परमेश्वर पिता, ओ लॉर्ड जीसस दया करो, दया करो सर्वशक्तिमान परमेश्वर। जितने लोग डिसीजन ले रहे प्रभु हर एक लोगों को ब्लेस घोषणा करती हूँ। मैं प्रार्थना करती हूँ इसी वक्त हर एक बंधन टूट जाए, स्पिरिट दुष्ट आत्मा का अटैक से आजाद हो जाए, फायर यीशु के सामर्थ्य नाम में। प्रभु शूले आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम जाए, आपकी हर एक समस्या खत्म हो जाए इसी वक्त। आपके सर से लेकर पाँव तक जो भी प्रॉब्लम है, एलर्जी है, खुजली है, ईचिंग हो रही है, एलर्जी है किसी की चीज को खाने से, फ्री यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मैं प्रार्थना करती इसी वक्त हड्डी के दर्द, हड्डी के रोग और समस्याएं बाय फायर गेट आउट यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु श्योर आजाद कर, प्रभु श्योर आजाद कर, प्रभु श्योर आजाद कर। होली स्पिरिट शुले शुले शुले, पवित्र आत्मा शुले, पवित्र आत्मा शुले, पवित्र आत्मा शुले। धन्यवाद यीशु, दया करो, दया करो, दया करो, तरस खाओ, तरस खाओ। ओ धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, तेरी तारीफ हो, तेरी स्तुति है। मैं प्रार्थना करती यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। धन्यवाद यीशु। इसी वक्त हर एक बंधन टूट जाए, इसी वक्त हर स्पिरिट दुष्ट आत्मा के काम से आजाद हो जाए। दया करो, दया करो, दया करो शूल यीशु के सामर्थ्य नाम में। इनके परिवार को छू, इनके बच्चे को छू, इनके घराने को छू, इनकी वाइफ को छू, इनके हस्बैंड को छू। प्रभु जी शूल यीशु के सामर्थ्य नाम में। प्रभु मदद कर, सहायता कर, सहायता कर, सहायता कर। ओ रबा शत नमक कतिर लबे के तिरे लबे तिरे लबे शंत लबे कतिर। दया करो, दया करो, दया करो पवित्र आत्मा शूले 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 शूले। हालेलुया। प्रभु दया करो, दया करो, दया करो, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, मदद करो, सहायता करो। हर एक बंधन टूट जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मदद करो, सहायता करो, मदद करो, सहायता करो। पवित्र आत्मा श्योर आजाद कर, पवित्र आत्मा श्योर आजाद कर, होली स्पिरिट श्योर आजाद कर, पवित्र आत्मा श्योर आजाद कर। इसी वक्त हर एक बंधन टूट जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम। प्रार्थना करती हूँ हर एक दुष्ट आत्मा का अटैक से आजाद हो जाए, हर एक दुष्ट आत्मा के काम खत्म हो जाए। इसी वक्त जो बीमार है चंगे हो जाए, फ्री यीशु के सामर्थ्य नाम। जिस वक्त हॉस्पिटल से देख रहे हैं, जो जो इस वक्त हर एक स्टेट हर कंट्री से देख रहे हैं, परमेश्वर का आत्मा आपको टच करे, पवित्र आत्मा आजाद करे, एक बंधन टूट जाए, स्पिरिट दुष्ट आत्मा के काम आपके जीवन से खत्म, खत्म, खत्म। फायर यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में चंगे और आजाद हो जाए। और गवाहियों के साथ वापस आओ, गवाहियों के साथ वापस आओ, गवाहियों के साथ वापस आओ। मैं टेस्टमनी की घोषणा करती हूँ आपके जीवन में यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। परमेश्वर को पूछने के तो से ठहराए, परमेश्वर आजाद कर, कर्ज से आजाद कर, आपके फाइनेंशियल प्रॉब्लम जाए, आर्थिक समस्या जाए, आपके बिजनेस को ब्लेस करती हूँ, आपके जॉब को ब्लेस करती हूँ। हालेलुया। प्रभु में होकर वचन के अनुसार डिसीजन लेने वाले होकर बदल जाए। प्रभु श्योर आजाद कर, ब्लेस घोषणा करती हूँ, मदद और सहायता करो सारी प्रार्थना को सुनिए प्रभु जी, मैं धन्यवाद करती हूँ कि पीछे चलने के लिए हर एक लोगों को मैं ब्लेस घोषणा करती हूँ, मसा करती हूँ, अभिषेक करती हूँ। अरे बंद दरवाजे खुल जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। दयालु करुणा निधान पिता परमेश्वर, तेरी तारीफ हो, तेरी स्तुति हो। सारी प्रार्थना को सुनने प्रभु जी, मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर पिता दया करो, दया करो, दया करो। तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ, तरस खाओ परमेश्वर, तरस खाओ परमेश्वर, तरस खाओ परमेश्वर। ओ रबा कत्त नमः तेरे लेबे के तेरे रबा गदिरा रबा शंत तेरे लेबे के तेरे रबा गदिरा। ओ परमेश्वर, एक बच्चा को छू, हर एक जनों को छू परमेश्वर। ब्लेस घोषणा करते जहाँ भी जाते हैं अपने ऑफिस में काम है प्रभु इनके संग साथ रहना, हर एक मीटिंग को अटेंड करने के लिए परमेश्वर मदद और सहायता करना। परमेश्वर पिता वचन को पढ़ने के लिए, सुनने के लिए, उस पर चलने वाले होकर बदल जाने के लिए प्रार्थना करती प्रभु जी। सारी प्रार्थना को सुनने धन्यवाद करती परमेश्वर पिता। अनुग्रह कर अपने प्रकाश चमका परमेश्वर पिता। आपका आगमन बहुत ही निकट, इसके लिए तैयार कीजिए, निर्दोष निष्कलंक बनाइए। और आज भी आपका आगमन होने से हम सब इस समय बदल जाना चाहिए। इस विनती को मैं प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम से मांगती हूँ, सुनिए और कबूल कर लीजिए पिता, आमीन। सभी जोर से कहें हालेलुया। तो आज की प्रार्थना को सभी लोगों को शेयर करें, अपनी गवाहियों को देना ना भूलें। Prayer Prayer Centre में आप Prayer लाइन नंबर देख सकते हैं, उसमें कॉल करके सुबह छः बजे से लेकर रात को बारह बजे तक कॉल करके प्रार्थना करवा सकते हैं। प्रभु आप सभी लोगों को बहुत की आशीष दे। आप अपनी भेंट, अपनी ऑफरिंग को आप ऑनलाइन पेमेंट और बैंक के थ्रू दे सकते हैं। लगातार प्रार्थना करें। जो 42 विषय दिए गया लगातार प्रार्थना करना, चाहे भवन की जमीन के लिए, मेरे लिए, हमारे परिवार के लिए, टीम के लिए, हर एक जनों के लिए प्रार्थना करें। और भी हमें टीम मिलना चाहिए करके प्रार्थना करें। परमेश्वर अनुग्रह करना चाहिए, परमेश्वर ब्लेस करना चाहिए। मेरा विश्वास है प्रभु ने बंद दरवाजे खोल दिए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। THE GOD OF HEAVEN CHURCH, जिस चर्च का नाम है उसके लगातार प्रार्थना करें, इस मिनिस्ट्री की प्रार्थना करें जो परमेश्वर ने दिया है। और जो लोग सचमुच में जो प्रेम करते हैं लगातार प्रार्थना में याद रखें, आमीन। और हम भी आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, प्रभु को बहुत आयत की आशीष दे। तो परमेश्वर के वचन को थाम लो, पढ़ना शुरू करो, सुबह शाम की प्रार्थना को सुनो, वचन को मेडिटेट करो, लिखना शुरू करो और उसके अनुसार चलने के लिए अपने जीवन को समर्पण करना शुरू करो यीशु के समर्थी नाम में। और कभी भी आप सेम नहीं रहेंगे। प्रभु को बहुत की आशीष दे। आप सभी लोगों को जय मसीह की। Thank you Jesus.